अभी हाल ही में हमारे केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने शिक्षा मंत्रालय की ओर से Football 4 स्कूल पहल के लिए फीफा और अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और देखिए, इस कार्यक्रम का, इस पहल का उद्देश्य यही है कि खेल एकीकृत शिक्षा के माध्यम से भारत में करोड़ों युवाओं को मजबूत बनाना है। और ये कार्यक्रम कहाँ हुआ है? मुंबई में हुआ है रविवार को। तो इस कार्यक्रम के बारे में, इस पहल के बारे में हम लोग एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं और यहाँ हम लोग फीफा के बारे में भी बात कर लेंगे और जो अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ है इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, क्योंकि इस तरह की कोई पहल चलाई जाती है तो क्या रहता है कि उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है। और आजकल वैसे भी आप देख रहे हैं खेल के साथ शिक्षा पर ध्यान दिया जा रहा है। Football 4 स्कूल पहल की बात करें तो Football 4 स्कूल कार्यक्रम खेल को जीवन का अभिन्न आयाम बनाने और लोगों को बहुआयामी बनाने के प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण दिशा में उठाया गया एक कदम है। और वैसे भी एक समय हुआ करता था जब आप लोग देखते थे, कहा जाता था कि खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। लेकिन आप सभी जानते हैं कि आज पूरी दिशा बदल गई। आज जो खेल के क्षेत्र में भी बहुत बेहतर करियर बनाया जा सकता है और इसके कई हमारे देश में कई उदाहरण भी आपको देखने को मिल जाएगा। और इस पहल का उद्देश्य खेल एकीकृत शिक्षा के माध्यम से भारत में 25 मिलियन युवा लड़कों और लड़कियों को मजबूत यानी कि सशक्त बनाना है। और यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की भावना को प्रोत्साहित करने वाली पहल है। हमारी नई शिक्षा नीति आई हुई है ना। और इसके उद्देश्य की अगर हम लोग बात करें तो मूल्यवान जीवन कौशल और दक्षताओं के साथ शिक्षार्थियों, लड़कों और लड़कियों को सशक्त बनाना और लोगों तक खेल और जीवन कौशल गतिविधियों को पहुंचाने के लिए कोच शिक्षकों को प्रशिक्षण प्रदान कर सशक्त बनाना है। और फुटबॉल के माध्यम से जीवन कौशल शिक्षण का संचालन करने के लिए हितधारकों, स्कूल सदस्य संघों और सार्वजनिक निकायों की क्षमता में वृद्धि करना है। साझेदारी, गठबंधन तथा अंतरक्षेत्रीय सहयोग की सुविधा के लिए सरकार और भाग लेने वाले स्कूलों के बीच सहयोग बढ़ाना है। और आप लोग वैसे भी जानते हैं कि अभी भी हम लोग खेल के क्षेत्र में काफ़ी पिछड़े हुए हैं बाकी देशों की तुलना में। तो इससे क्या रहेगा कि खेल के क्षेत्र में भी हम लोग मजबूत होंगे, हम लोग भी अच्छे से जीत हासिल कर पाएंगे जब स्कूल से ही आप देखें खेल को हम लोग बढ़ावा देना शुरू कर देंगे। अब बात करते हैं हम लोग फीफा के बारे में।
और फीफा या federation international de football association दुनिया में फुटबॉल का सर्वोच्च शासी निकाय है। इसका पूरा नाम भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है। और यह एसोसिएशन फुटबॉल, फुट, फुटसल और बीच सॉकर का अंतर्राष्ट्रीय शासी निकाय है। फीफा एक गैर लाभकारी संगठन है और फीफा की स्थापना 1904 में Belgium, Denmark, France, Germany, Netherland, Spain, Sweden, Switzerland के राष्ट्रीय संघों के बीच अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा की निगरानी के लिए की गई थी। और फीफा में अब आप देखेंगे 211 सदस्य देखने को मिलेगा। इसका मुख्यालय ज्यूरिख में देखने को मिलेगा, तो मुख्यालय भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग इसके उद्देश्य की बात करें तो फीफा का प्राथमिक उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फुटबॉल का प्रसार करना तथा सत्यनिष्ठा और निष्पक्ष खेल को बढ़ावा देना है। और 1930 में शुरू हुए पुरुष विश्व कप और वर्ष 1991 में शुरू हुए महिला विश्व कप सहित अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंटों के संगठन और प्रचार के लिए जिम्मेदार होता है आपका फीफा। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति से संबद्ध है और अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल संघ बोर्ड का सदस्य भी है, जो फुटबॉल के नियमों को स्थापित करने के लिए जिम्मेदार है। फीफा से संबंधित छह क्षेत्रीय संघ भी हैं। एशियाई फुटबॉल परिसंघ एशिया व ऑस्ट्रेलिया के लिए शासी निकाय है। अफ्रीकी फुटबॉल परिसंघ, इसमें आप देखेंगे छप्पन सदस्य देखने को मिलेंगे। Confederation of North Central American and Caribbean Association football, इसमें इकतालीस सदस्य देखने को मिलेंगे। Confederation of Sudamericana de football, इसमें दस सदस्यों वाला दक्षिण अमेरिका महासंघ शामिल है। ओशिनिया फुटबॉल महासंघ में न्यूजीलैंड सहित चौदह देश देखने को मिलेंगे। यूरोपीय फुटबॉल संघों का संघ, इसमें पचपन सदस्यों के साथ यूरोप के लिए शासी निकाय है ये, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। अब बात आती है, देखिए ये तो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फीफा, लेकिन भारतीय स्तर पर यानी कि राष्ट्रीय स्तर पर अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ देखने को मिलेगा, जिसे शॉर्ट में आप लोग ए I F F के नाम से भी जानते हैं। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ वह संगठन है जो भारत में फुटबॉल के खेल का प्रबंधन कराता है, करता है। यह भारत की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के संचालन का प्रबंध करता है और अन्य प्रतियोगिताओं और टीमों के अलावा भारत की प्रमुख घरेलू क्लब प्रतियोगिताओं आदि आई लीग को भी नियंत्रित करता है। और I F F की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में फीफा संबद्धता प्राप्त की थी। और वर्तमान में इसका कार्यालय द्वारका नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। भारत में उन्नीस सौ चौवन में एशियाई फुटबॉल परिसंघ के संस्थापक सदस्यों में से एक था। तो ये अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की बात हो गई। और इस तरह के जो राष्ट्रीय संगठन रहते हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन रहते हैं, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर अपने पास रखा करिएगा। उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं और आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखा करिएगा, तो आप लोगों की बेहतर समझ में आएगा।